तो यार finally Spiderman across the spider verse का ट्रेलर आ चुका है। और ट्रेलर को देखने के बाद तो बस यही बोलना चाहूंगा, वेल डन सोनी। मतलब सोनी तुमसे हमें ये उम्मीद तो नहीं थी वेनम टू और मोर्बियस देखने के बाद, लेकिन हाँ अब लग रहा है कि तुमने मूवी बनाकर कुछ उखाड़ा है। मतलब बात करें ट्रेलर की तो ट्रेलर ने वाकई में यार बहुत कुछ उखाड़ा है। मतलब ट्रेलर जिस हिसाब से शुरू होता है ना, मतलब यार वो माँ और बेटे की कॉन्वर्जेशन जिस हिसाब से बताई है ना, उससे हर कोई बेटा रिलेट करेगा, क्योंकि किसी भी लड़के की जिंदगी में अगर कुछ भी उल्टा सीधा होता है तो वो पहली एडवाइस अपनी माँ से ही लेता है। और यार यही इमोशनल टच मुझे अच्छा लगा इस ट्रेलर में। मतलब जिस हिसाब से उसकी माँ उसे मोटिवेट करती है और उसे बताती है या फिर उसे समझाती है कि बेटा तुझे जहां पर रहना है तू वहां रह, तुझे कोई नहीं रोक सकता। तो देखो ये सब था ट्रेलर का फर्स्ट हाफ, लेकिन सेकंड हाफ में जो कुछ बताया है भाई दो सौ spiderman, मैं सोच भी नहीं सकता कि ये कौन कौन से होंगे। मैं अभी भी गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि अभी तक कोई भी इंसान नहीं होगा जिसने इन दो सौ के दो सौ को पहचान लिया होगा। अभी तक दस बीस को तो हमारे इंडियन यूट्यूबर्स ने भी पहचान लिया है, जैसे कि जैसे कि देसी नर्ड, सुपर हीरो प्रो, ऐसे वगैरह वगैरह काफी सारों ने पहचान लिया है। लेकिन यार सोनी ने इतने सारे spiderman बताने से पहले सोचा होगा कि बस अब फैन खुश हो जाएंगे, लेकिन नहीं यार हम अभी भी खुश नहीं है। नहीं मतलब इस बात की तो खुशी है कि हमें दो सौ spiderman देखने को मिले, लेकिन यार हमारा इंडियन सुपर हीरो पवित्र प्रभाकर कहाँ है? हाँ उसका कॉन्सेप्ट आर्ट तो निकला है, मतलब ये तो है कि वो मूवी में होगा। और यार अगर वो ट्रेलर में नहीं बताया तो हाँ ऐसा भी हो सकता है कि वो मूवी में ज्यादा देर के लिए होगा, क्योंकि अभी तक मुझे जितना पता चला है कि हमें इस मूवी में छह अलग अलग यूनिवर्स के बारे में बताया जाएगा। तो हो सकता है कि उन छह में से एक, तो एक यूनिवर्स तो हमारे इंडियन spiderman वाला होना चाहिए। तो यार अब बात करते हैं ये विचित्र spiderman की, मतलब इतने सारे spiderman है यार। अब देखो मुझे तो बहुत कम ही पहचान में आए हैं, लेकिन जितने भी आए वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला तो ऑफकोर्स ये पी एस फोर वाला spiderman, और दूसरी ये जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता, ग्वेन वाली spiderman, वो भी शायद उसकी बेटी के साथ। और तीसरा ये वाला, इसको मैं जानता तो नहीं हूँ, लेकिन यार ये सूट मुझे काफी ज्यादा गजब लगा। हाँ और भी काफी सारे पहचान में आए, लेकिन उनके नाम में अगर सर्च करने बैठा तो ये वीडियो और भी ज्यादा लेट हो जाएगी। ये वीडियो पहले से ही बहुत लेट है। और हाँ मेरा ध्यान इन आगे वाले spiderman को छोड़कर उन पीछे वाले spiderman को था, क्योंकि सबसे ज्यादा जो ब्लू और रेड वाले spiderman है वो मुझे पीछे ही नजर आ रहे हैं। तो हाँ शायद शायद हमें इसमें एंड्रो, टॉमी और टॉम हॉलैंड वाले spiderman भी दिख ही जाएं। तो काश यार दुआ करो कि ऐसा हो। तो यार ये वीडियो तो सिर्फ इस ट्रेलर के बारे में बात करने के लिए थी, इसका ब्रेकडाउन अभी और आएगा। तो ब्रेकडाउन देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।